गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग आगे देखते हैं प्रतियेक रास्ट राज्य है या सूड एवरी नेशन हैव ए स्टेट यह क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे रास्ट और राज्य सब्दों का एक ही अर्थ में पर्योग करने से काफी उल्जन पैदा होता है क्योंकि राजनिती सास्तर में इन सब्दों का अर्थ अलग-अलग है गिल क्राइस्ट के सब्दों में एक रास्ट राज्य तथा रास्टियता का योग है इसका अर्थ यह नही है कि प्रतिय एक राष्ट राज्य है दोनों के बीच निमिन निखित अंतर मौजूद है तो क्या कि अंतर मौजूद है दोनों के बीच राष्ट और राज्य के बीच तो एक नमबर देखते हैं राज्जी के लिए जनसंख्या, निश्चित भूभाग, सरकार और समप्रभूता नामक चार तत्वों का होना अनिवार्य है। लेकिन राष्ट के संबन्ध में जनसमुदाय के अलावा अनिये निश्चित तत्वों का वर्नन करपाना संभव नहीं है। राष्ट को बनाने से संबन्धित तत्व बराबर बदलते रहते हैं। दूसरा नमबर, राष्ट और राज्जे दुनों का संबन्ध किसी न किसी भूखंड या भूभाग से औस्य होता है। फिर भी हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि राज्जे का भूभाग सदेव पूरी तरह सुनिश्चित ह होता है। लेकिन राष्ट के संबन्ध में ऐसा नहीं कहा जा सकता है। राष्ट राज्जे की सिमाओं को पार करके अनेक राज्ज्यों में भी फैला हुआ हो सकता है। इस संबन्ध में गार्णर का कहना है कि यदि राज्जे को हम नसल संबन्धि या भासा संबन्धि जन् दोनों की स्यमाई बहुत कम एक होती हैं तो दी हारन के तौर पर फ्रांसिसी राष्ट फ्रांस राज्जी की सिमाऊंज से बाहर भी फैला हुआ है इसी तरह हिंदू राष्ट भारत के बाहर अनेक धेसों में फैला हुआ यही बात अंग्रेज जर्मन का दूसरे राष्टों पर लागू होती है। तीसरा नमबर राज्य के पास सरकार और सम्प्रभुता होने से वह अपने आदेश को सभी वेक्तियों या नागरिकों पर लागू कराता है। कोई नागरिक उसे मानने से इनकार करता है तो राज्य उसे दंदीत करता है। इसके विप्रित राष्ट के लिए सम्प्रभुता और सरकार की अनिवार्यता नहीं होती। उसके पास पुलिस सक्ती ना होकर अध्यात्मिक अथ्वा नैतिक सक्ती होती है। एक राष्ट के निमासी, भावनाओं और आदर्शों की एकता के कारण ही मातरी भूमी के लिए बड़े से बड़ा त्याग और वलिदान करने को त्यार हो जाते हैं। जैसा कि भारत पर चीन और पाकिस्तान के हमले के दोरान देखने को मिला था। इसलिए लोगों में राज्जे या सरकार के प्रती वह स्रधा नहीं पाई जाती जो की राष्ट के प्रती उनमें होती है। इसके अलावा जब कभी कोई राज्जे अपनी संप्रभुदा खो बैठता है तो यह राज्जे नहीं रह जाता जैसा कि दुसरे विश्वयूद के दोरान जर्मनी और जपान से पराजित होने वाले राज्जों के संबन में हुआ था और वे राज्जे नहीं रह गये लेकिन वे राष्ट तब भी बने रहे क्योंकि राष्ट के लिए सरकार और संप्रभुटा अनिवारे नहीं होती चौथा नमबर राष्ट का अधार अध्यात्मिक चेतना समंधि एक्ता की भावना है जिसे राज्जे ना तो उत्पन कर सकता है और ना ही उसे समाप्त करने की सक्ति उसके पास होती है दूसरी और राज्जे पूरी तरह एक राजनेतिक व्यवस्ता है जो मानों की अवसकताओं को पूरा करने का मुर्त रूप है मनुस की भावनाव से राज्जे का कोई समंध नहीं है जैसा कि राष्ट के विशे में है तो इन दोनों का निसकर्ष निकलता है इस विवरन से यह अस्पस्ट हो जाता है कि राष्ट राष्टियता और राज्जे नामक तीनों सद्ध राजनितिक सास्त में अपना स्वतंत्र अर्थ रखते हैं इसलिए उनका एक दुसरे के समान अर्थ में परयोग करना कभी भी उचित नहीं माना जा सकता है फिर भी हमें यह ध्यान रखना होगा कि इन तीनों सब्दों में समान रूप से और राष्ट के था राष्टियता में विशेज रूप से बहुत गहरा समध मौजूद है तो बच्चों यह था राष्ट और राज्जे के बिच अंतर क्या अंतर है दोनों में तो आज मैं अलागर की कलास हम आप करती हूं थैंक यू